नमस्कार दोस्तों। सबसे पहले तो आप सब लोगों को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस की खूब सारी शुभकामनाएँ। शुभकामनाएँ इसलिए क्योंकि प्रकाशक का पेज है तो यहाँ पर वही लोग हैं जिनको किताबें लिखने में, किताबें पढ़ने में, किताबों में रुचि है, जिनके घरों में किताबें होती हैं, जिनके घरों में निश्चित तौर पर किताबों का भी एक कोना होता है, एक कोना पढ़ने का होता है, लिखने का होना। और यकीन जानिए कि ऐसे मध्यवर्गीय घर बहुत खूबसूरत लगते हैं जहाँ बाकी सारे साजो सामान तो हों, साथ में कुछ किताबें भी हों, किताबें पढ़ने का कल्चर भी हो, माँ बाप बच्चे बैठकर कुछ पढ़ें और कोर्स से बाहर भी पढ़ें। कोर्स के भीतर का तो हम सब पढ़ते हैं, कोर्स के भीतर आपको एग्ज़ाम पास करना होता है, बाकी सारा कुछ करना होता है तो हम सब पढ़ते हैं, लेकिन कोर्स के बाहर यानी कि देश दुनिया को जानने के लिए, समाज को जानने के लिए जो अध्ययन हम करते हैं वो हमारे जीवन को और खूबसूरत बनाता है और ज़्यादा समृद्ध करता है। अब ये दिन बना कैसे, इसकी भी बड़ी दिलचस्प कहानियाँ हैं। बताया जाता है कि 23 अप्रैल को स्पेन में रोज़ डे मनाया जा रहा था, लेकिन जिस साल जिस साल एक साल क्या हुआ कि सर्वांतिस करके एक लेखक थे और उनका उनकी मृत्यु उसी दिन हो गई। तो उसके बाद रोज़ डे की जगह इस दिन को किताबों को देने लेने और किताबों को गिफ्ट करने का कल्चर वहाँ से शुरू हुआ और बाद में 1995 में पूरी दुनिया के स्तर पर इसको विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस के रूप में आ, मनाया जाना शुरू हुआ। और मज़ेदार बात यह है कि कई सारे ऐसे लेखक हैं जिनका 23 अप्रैल से कोई ना कोई राब्ता है। जैसे शेक्सपियर के बारे में है कि माना जाता है कि उनकी मृत्यु भी 23 अप्रैल को हुई थी और उनका जन्म भी 23 अप्रैल को हुआ था। तो इस तरह से तमाम सारी चीज़ें इकट्ठा हुई तो ये विश्व पुस्तक और और कॉपीराइट दिवस मनाया जाना शुरू हुआ। सभी लोगों को नमस्कार। अशोक जी, रचना जी, आप सब लोगों को नमस्कार। अब मुझे थोड़ी थोड़ी बातें करनी हैं, पुस्तकों पे थोड़ी बातें करनी हैं, थोड़ी समाज पे बातें करनी है और थोड़ी सी कॉपीराइट पर भी बात करनी है। तो मैं कोशिश करूंगा कि 15 से 20 मिनट आपके बीच में थोड़ा ये सारी बातें मैं रखने की कोशिश करूंगा। सबसे पहली बात तो किताबें क्या हैं? किताबें सिर्फ ज्ञान नहीं है। मतलब ज्ञान की जो संकुचित परिभाषा हमारे यहाँ अक्सर अपनाई जाती है, उस संकुचित परिभाषा में सिर्फ किताबें ज्ञान नहीं है। मतलब किताबें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिनका पहला और आखिरी जो उपयोग हो वो नौकरियां पाने के लिए किया जाता हो। इसके अलावा भी किताबों का बहुत सारा किताबों का बहुत सारा योगदान है हमारे जीवन में। जैसे मैं आपको एक छोटे एक एक उदाहरण से चीज़ों को समझाना चाहूँगा।
मान लीजिए आपने कोई किताब पढ़ी है, कोई उपन्यास आपने पढ़ा हुआ है, जैसे आ, मेरे बहुत प्रिय जो लेखक हैं रांगेय राघव, मान लीजिए आपने उनका मुर्दों का टीला पढ़ा हुआ है या कब तक पुकारूं पढ़ा हुआ है, तो कब तक पुकारूं पढ़ने के बाद आप उस समाज के बारे में बहुत कुछ जान जाते हैं जिस समाज से वैसे आपका राब्ता नहीं पड़ता। कहाँ जाते हैं आप उस समाज के पास? आप मध्यवर्गीय घरों में रहने वाले, मध्यवर्गीय परिवारों में, उच्च जातियों में, सवर्ण जातियों में, या मान लीजिए कि अगर सवर्ण जातियों में नहीं भी पैदा हुए हैं तो वो जो एक ख़ास तरह का समाज है, उस समाज में, उस समाज में जाने का मौका आपको मिलना मुश्किल है। तो एक तो उन समाजों के बारे में आपकी एक जानकारी होती है, और दूसरा मान लीजिए उन समाजों के भीतर आपको कभी जाना पड़े या उस समाज के किसी व्यक्ति से आपको मिलना पड़े, तो आप पहले से मानसिक और बौद्धिक रूप में तैयार होते हैं कि आपको उनसे कैसे बातें करनी है, क्या कहना है ऐसा जिससे वो आहत ना हो, और क्या ऐसा कहना है जिससे वो आपसे जल्दी से जल्दी जुड़ जाए। ऐसे ही आप विश्व साहित्य पढ़ते हैं, अमेरिका का साहित्य पढ़ते हैं, लैटिन अमेरिका का साहित्य पढ़ते हैं, आप यूरोप का साहित्य पढ़ते हैं, आप मान लीजिए फ़लस्तीन का साहित्य पढ़ते हैं, चीन का साहित्य पढ़ते हैं, आप दुनिया भर का साहित्य पढ़ते हैं। तो उन सारे समाजों के बारे में, उन सारे समाजों की जो रीति रिवाज है उन समाजों के, उन समाजों में जो मान्यताएँ हैं, उन समाजों के जो आदर्श हैं, उनके बारे में आप यहाँ बैठे-बैठे जानते हैं। और उसके बाद अगर उन समाजों से आपका इंटरेक्शन होता है तो वो किसी ऐसे व्यक्ति की तुलना में अधिक सहज होता है जिस व्यक्ति को जिस व्यक्ति, जो व्यक्ति इन किताबों को नहीं पढ़ा होता है, जिसको उन समाजों के बारे में पहले से कोई ज्ञान नहीं होता है। एक तो ये, और जबकि मैं केवल सीधे फिक्शंस का एग्जाम्पल देके बात कर रहा हूँ, उपन्यासों का, कहानियों का उदाहरण देकर बातें कर रहा हूँ, जो उस तरह से ज्ञान की किताबें नहीं हैं। और जो ज्ञान की किताबें हैं, इतिहास है, दर्शन है, इन सारी किताबों को जब आप पढ़ते हैं तो दुनिया को देखने का आपका नज़रिया बदलता है। जैसे मैं कश्मीर पे काम करता हूं तो जाहिर तौर पे मैं कश्मीर पे बात करूंगा कि जब आप कश्मीर के इतिहास को पढ़ते हैं, जब आप जानते हैं कि कश्मीर में धर्म परिवर्तन कैसे हुए, या आप जानते हैं कि कश्मीर में किस तरह से मुग़लों के आने के बाद ही ग़ुलामी का दौर माना जाता है, किस तरह से वहाँ के समाज में आलोड़न हुए, डोगराज के टाइम में क्या हुआ, सिखों के टाइम में क्या हुआ, 1947 में कौन-कौन से फैक्टर्स थे जो कश्मीर को अफेक्ट कर रहे थे, प्रभावित कर रहे थे। जब इन चीज़ों को आप जानते हैं तो कश्मीर समस्या जब आपके सामने आती है तो आप कोई बायस्ड, पूर्वाग्रह युक्त दृष्टिकोण लेकर नहीं जा, जाते हैं, देशभक्ति देशद्रोह के वागजाल में, बाइनरी में आप नहीं फंसते हैं और एक मनुष्य की तरह, एक इंसान की तरह आप बात कर पाते हैं। ऐसे ही दर्शन, अक्सर आप देखेंगे कि दर्शन के बारे में ये माना जाता है कि ये कुछ पागलों की विधा है, दर्शन जो है वो आम आदमी के काम की चीज़ नहीं है। लेकिन जब आप दर्शन पढ़ते हैं तो ये समझ में आता है कि हम भले ये नहीं जानते हैं कि हम किसी दर्शन को मानते हैं या नहीं मानते हैं, लेकिन हम में से प्रत्येक जाने अनजाने में एक दर्शन को फॉलो कर रहा होता है। क्योंकि दर्शन कुछ नहीं है, दर्शन मूलतः वो गाइडलाइंस हैं जो हमारी जीवन पद्धति को डिसाइड करती हैं, तय करती हैं। मनोविज्ञान है। आप किसी आप किसी के ऊपर बहुत नाराज, जैसे कल एक अचानक से एक वीडियो आ, मैंने देखा ट्विटर पर, जहां एक पुलिस वाला I card वगैरह मांगता है और महिला बिल्कुल गुस्से में आ जाती है, बाहर निकलती है और लगातार लगातार अपना चिल्लाते जाती है, रोती जाती है, अपने सारे I card वगैरह निकाल कर ज़मीन पर फेंक देती है और फिर ज़मीन पर बैठकर वो अपना सर पकड़ के रो रही होती है। बहुत सारे लोगों ने लिखा कि पागलपन है, नाटक है, फलां है, ढिमका है, लेकिन अगर आप मनोविज्ञान जानते हैं, पढ़ते हैं और समाज को अपने जानते हैं, समझते हैं, तो आप ये समझ सकते हैं कि क्वारंटीन में जितने तरह के प्रतिबंध हैं, जिस तरह से घरों में कैद कर दिया गया है, जिस तरह से रोजगार मुश्किल होते जा रहे हैं, जिस तरह से लगातार डार्क खबरें हमारे सामने आ रही हैं, एक बड़ा हमारा वर्ग है जिस जो, और उनमें हम सब शामिल हो सकते हैं, आज नहीं है कल हो सकते हैं, जो एक ख़ास तरह के मानसिक अवसाद से भी गुजर रहा है। उसका गुस्सा कभी भी किसी भी रूप में बाहर निकल सकता है। तो कोई भी विषय, दुनिया का कोई भी विषय अगर आप पढ़ेंगे तो आपको निश्चित रूप से दुनिया को देखने में मदद मिलेगी, दुनिया को सही तरीके से देखने में मदद मिलेगी। आपको बताऊं, जब मैं कश्मीर पे काम कर रहा था तो मुझे पता चला कि जब जिस भारत की हम इतनी बात करते हैं, जिस भारत को हम इतना प्यार करते हैं, जिस भारत की जो ड्राइंग है या भारत का नक्शा है, हम खटाखट खटाखट लगातार ड्रा करते रहते हैं, पता ये चला कि जब उस भारत का नक्शा बन रहा था, अंग्रेज़ों के समय जब भारत का नक्शा बनवाया गया, तो जो नक्शा बनाने के काम में लगे हुए थे, कम से कम सैकड़ों लोग उन दुर्गम जगहों पर लगातार रहते रहते परेशान होते, पहाड़ों में, नदियों में भागते दौड़ते अपनी जान गंवा बैठे। तब आप जब नक्शे को देखते हैं ये सारा कुछ जानने के बाद, तो उस नक्शे के लिए केवल प्रेम नहीं पैदा होता, समझ में आता है कि राष्ट्र तो मनुष्य बनाते ही हैं, नक्शा भी मनुष्य बनाते हैं। मनुष्य की जो अदम्य जिजीविषा है, मनुष्य की जो मेहनत करने की लगन है और मनुष्य की जो उत्कंठा है, मनुष्य जिस तरह से अपने कामों में भिड़ता है, उसी का परिणाम है कि आज हमारे पास दुनिया भर का नक्शा है। और याद कीजिए कि नक्शे तब नहीं बने थे जब इंटरनेट आ गया था या दुनिया भर की नई तकनीकें आ गई थीं। नक्शे मूलतः तब बने थे जब लोग इंच टेप निकल के और अपना सारा कुछ ले इंच टेप निकाल के और बाकी सारा कुछ लेके भटकते थे पहाड़ों में, जंगलों में और नक्शे बनाते थे।
आप जिस चीज़ का भी उदाहरण ले लीजिए, आप पाएंगे किताबें आपका ज्ञान बढ़ाती हैं और केवल ज्ञान नहीं बढ़ाती हैं, आपकी ज़िंदगी को ज़्यादा खूबसूरत बनाती हैं, आपकी ज़िंदगी को ज़्यादा मानी खेज़ बनाती हैं। आज मैं किसी का कोटेशन पढ़ रहा था, नाम तो मुझे नहीं याद, लेकिन किसी का कोटेशन मैं पढ़ रहा था कि लाइब्रेरियां बनाने में कितना पैसा खर्च होता है ये बिल्कुल नहीं आ, सोचना चाहिए, क्योंकि लाइब्रेरियां अगर आप नहीं बनाएंगे, लाइब्रेरीज अगर आप नहीं बनाएंगे तो लोगों के अनपढ़ रह जाने की जो कीमत देश को चुकानी पड़ेगी उसका कोई अंदाज़ा नहीं है। और दुर्भाग्य से हमारा देश इस समय एक ऐसे दौर से गुजर रहा है जहां हम देखते हैं कि अनपढ़ रह जाने की या कुपढ़ रह जाने की, मैं कुपढ़ पे भी थोड़ी बात करूंगा, कुपढ़ रह जाने की कितनी बड़ी कीमत हमारा देश चुका रहा है। देखिए, एक होता है अनपढ़ और एक होता है कुपढ़। अनपढ़ वो होता है जिसने कुछ नहीं पढ़ा होता है, जिसको जीवन में ऐसी स्थितियां नहीं मिली कि वो ज्ञान अर्जित कर पाए, वो स्कूल कॉलेज जा पाए, किताबें खरीद के पढ़ पाए। वो हार्मलेस होता है, आ, उससे बहुत समाज को नुकसान उतना नहीं होता है, उस तरह का निगेटिव नुकसान नहीं होता है। लेकिन एक कुपढ़ होते हैं बुरी किताबें पढ़ने वाले, गलत किताबें पढ़ने वाले, गलत तरीके से ज्ञान हासिल करने वाले, व्हाट्सएप पे ज्ञान पाने वाले, फेसबुक और ट्विटर पे ज्ञान पाने वाले, IT cell के मैसेजेस से ज्ञान पाने वाले, और ओक जैसी किताबों से जिनमें कहीं कोई रेफरेंस नहीं होता है, जिसमें ताजमहल मंदिर था और फलां ये था, ढिमका ये था, जो ऊल जलूल इतिहास किसी प्रयोजन से लिखा जाता है, किसी खास प्रयोजन से लिखा जाता है, इस तरह की चीज़ें। या हम सब जानते हैं कि स्टेशन पर दो दो रुपए की जो किताबें मिलती थी पहले, अब कीमत बढ़ गई होगी, या अब तो खैर पोर्न आ गया है तो उन किताबों की बहुत ज़रूरत रह नहीं गई है। तो पढ़ने वाले आप जानते हैं हॉस्टल में एक, एक वर्ग हमारे समय में ऐसा भी हुआ करता था जो उन पोर्न किताबों को रात रात भर जग के किताबों के बीच में रख के पढ़ता था। तो इस तरह की पढ़ाई करते करते जो कुपढ़ लोग हुए हैं उन्होंने देश को बहुत नुकसान पहुंचाया है। और हुआ क्या है, आप देखिए नाइन्टीज़ के बाद लाइब्रेरीज का जो पूरा सिस्टम है वो ख़त्म ख़त्म होने लगा है। गीत चतुर्वेदी की एक कहानी है जिसमें लाइब्रेरियन है, मेरी भी एक कहानी है जिसमें लाइब्रेरियन मुख्य पात्र है, और दोनों कहानियों में हम लोगों ने जो दिखाया वो यही कि लाइब्रेरीज कैसे स्टेप बाय स्टेप ख़त्म की जा रही हैं। अब जब ये लाइब्रेरीज ख़त्म की गई, हुआ क्या, शिक्षा पर, चिकित्सा पर, इन सारी चीज़ों पर सरकार ने खर्च करना बिल्कुल ख़त्म कर दिया, बंद कर दिया। नतीजा, जो हर शहर में डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरीज हुआ करती थी वो लाइब्रेरीज धीरे धीरे बंद हो गई। लाइब्रेरीज बंद हुई, किताबों का शौक कम हुआ, किताबों की दुकानें बंद होनी शुरू हो गई। और आज आप छोटे शहरों में ख़ास तौर पर जाएंगे, दिल्ली में भी मैं कह रहा हूँ कि दिल्ली में भी कितनी लाइब्रेरीज ढंग की बची हुई हैं जहाँ पर आप जाके पढ़ लीजिए। छोटे शहरों में तो लाइब्रेरीज पूरी तरह से ख़त्म हो रही हैं।
प्रवीण हमारे मित्र हैं, प्रवीण झा Rajpal से उनकी भी किताब आई है अभी। वो लगातार लाइब्रेरीज के बारे में लिखते रहते हैं। लाइब्रेरीज के ख़त्म होने से ये हुआ कि बच्चों में हम लोग जब यंग लड़के थे या तो जाते थे, नागरी प्रचारणी सभा की लाइब्रेरी थी, वहाँ बैठते थे, वहाँ किताबें पढ़ते थे। मेरे नाना रेलवे में थे तो रेलवे से बहुत सारी किताबें लेके आते थे रेलवे की लाइब्रेरी से। तो मैं रात रात भर में किताबें पढ़ लेता। नाना नाना कहते थे कि कल इसको वापस करना है, तो रात को आठ बजे बैठ के और सुबह तीन बजे तक, चार बजे तक कैसे भी वो किताब ख़त्म की जाती थी कि अगले दिन वापस करनी है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उससे बहुत ज्ञान मिलता था, लेकिन किताबें पढ़ने की जो ललक पैदा होती थी वो लाइब्रेरीज के ख़त्म होने से लगातार वो ललक कम हुई है। उसकी जगह पर इंटरनेट है, फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है। इंस्टाग्राम पे याद आया, मैं आपको याद दिला दूं, Rajpal & Sons ने मुझसे कहा था, प्रणव जी ने मुझसे कहा था कि मैं आपको ज़रूर बता दूं कि Rajpal & Sons का पेज इंस्टाग्राम पे भी शुरू हो गया है। आप इंस्टाग्राम पे जाके Rajpal & Sons को, आ, के पेज को लाइक कर सकते हैं, उनसे जुड़ सकते हैं। तो ये सारा कुछ जो आया, जिसमें पाँच पाँच मिनट के, तीन तीन मिनट के वीडियोस हैं, व्हाट्सएप की, व्हाट्सएप के नॉलेज हैं, इसने सूचनाओं का तो बम्बार्डमेंट किया। युवा के पास सूचनाएं तो बहुत सारी आई, लेकिन सूचनाओं को विवेचित करने की, उनको एनालाइज करने की जो क्षमता है वो लगातार कम होती गई, क्योंकि उसके लिए जिस समाज विज्ञान का, जिस इतिहास का, जिस दर्शन का, जिस, जिस दुनि-, दीन दुनिया का जो एक हमारे पास आधार होना चाहिए था, वो आधार हमसे छीन लिया गया। इसीलिए आप देखते हैं कि छोटे शहरों में तो छोड़िए, दिल्ली में भी किताबों की दुकानें लगातार कम होती गई। और हिंदी की किताबें तो मतलब हम, आ, ये शर्मनाक सा है, लेकिन किसी अच्छी किताब पर अगर हमारी अपनी किताब कश्मीर नामा या कोई और किताब मेरी अपनी दिख जाती है तो बड़ी खुशी होती है कि अरे वाह, मेरी किताब दुकान पर है। क्योंकि हिंदी की किताबों के लिए तो दुकानों में जगह ही खत्म हो गई हैं। और मैं नहीं मानता कि पाठक खत्म हुए हैं। देखिए, सब कुछ जुड़ा हुआ है, विशेष सर्किल है। किताबें नहीं दिखेंगी, लोगों को पता ही नहीं चलेगा किताबें हैं, तो लोग खरीदेंगे कहां से? लोग खरीदेंगे नहीं तो वो दूसरों से नहीं कहेंगे कि इस किताब को पढ़ो, किताबों की बिक्री और कम होगी। पता नहीं क्यों मैं समझ नहीं पाता हूं, लेकिन कुछ इस तरह की साजिश मुझे लगती है कि ऐसा लगता है जैसे निज़ाम हमारा, हमारी व्यवस्था चाहती है कि लोग कम से कम किताबें पढ़ें। दूसरा, जिस तरह की, जिस तरह की इंडस्ट्रीज खड़ी की गई, जिस तरह की नौकरियां दी गई, सोलह-सोलह घंटे की नौकरियां हैं, चौदह-चौदह घंटे की नौकरियां हैं। ऐसे लोग हैं जो सुबह उठते हैं और सुबह अपना मोबाइल लैपटॉप खोल के नौकरी करना शुरू करते हैं, फिर ऑफिस में जाते हैं, फिर फ्लाइट से कहीं जा रहे हैं, फिर कार में चल रहे हैं तो नौकरी कर रहे हैं। ये तो बड़ों वालों की, छोटे वालों की चक्कर ये है कि सुबह निकलते हैं और सामान लाद के सामान, सामान बेचने बाजार में निकल पड़ते हैं। तो उनकी स्थिति ऐसी हो जाती है कि उनके पास समय ही नहीं है किताब पढ़ें। पूरा कल्चर ऐसे बनाया गया है कि पाँच दिन छः दिन पागलों की तरह मेहनत करो और सातवें दिन जाओ, दारू पियो, बार में जाओ, एंजॉय करो, सो जाओ और अगले दिन फिर सुबह से ज-, जानवरों की तरह अपनी नौकरी पे लग जाओ। तो ये जो पूरा वर्क कल्चर पैदा हुआ है, इसने किताबों को हमारे बीच से ख़त्म कर दिया।
क्वारंटाइन क्वारंटीन जो हमको ज़बरदस्ती करना पड़ रहा है, मैं बार बार क्वारंटीन ही कह रहा हूँ क्योंकि डॉक्टर ने कहा हो या ना कहा हो, हम सब अपने अपने घरों में कैद हैं मूलतः। तो ये जो घरों में हम कैद हुए हैं, जो एकांत वास वास हुआ है, उसमें मैंने देखा कि बहुत सारे लोगों ने लिखा कि अशोक जी आपकी किताब लेके डेढ़ साल से रखी हुई थी, फुर्सत ही नहीं मिल रही थी, अब ये फुर्सत मिली है तो मैं आपकी किताब पढ़ रहा हूँ, या बहुत सारी किताबें जो उन्होंने पहले ख़रीदी थी वो पढ़ रहे हैं। तो मैं कहूँगा कि ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, किताबें पढ़ने का मौका मिल गया है और इसी बीच में विश्व पुस्तक दिवस आया है, तो आज तो ज़रूर कोई ना कोई नई किताब आप शुरू कीजिए या पुरानी किताब जो आप पढ़ रहे हैं उसको ज़रूर पढ़िए, कुछ घंटे ज़रूर पढ़ने के लिए निकालिए। मैं युवा साथियों से खास तौर पे कहना चाहूँगा, जो यंग लोग हैं, कॉलेजेज में हैं, यूनिवर्सिटी में, देखिए समय नहीं है एक बेकार का बहाना। मैंने जीवन में कभी ये बहाना स्वीकार नहीं किया कि समय नहीं है। हम जो काम करना चाहते हैं उसके लिए हम समय निकाल लेते हैं। जैसे जब आप प्रेम में होते हैं आप समय निकाल लेते हैं, आप ऑफिस में होते हैं, आप कॉलेज जा रहे होते हैं, आप बहुत बिजी होते हैं, लेकिन फिर भी मिलने का, जुलने का, बात करने का, चैट करने का समय निकाल लेते हैं। क्यों? क्योंकि आप हृदय से वो कार्य करना चाहते हैं, उसमें आपका मन लगता है। तो अगर आप किताब पढ़ने के लिए भी चाहेंगे, अगर आप चाहेंगे कि किताब पढ़ा जाए, तो आप निश्चित तौर पर किताब पढ़ लेंगे। हजार तरीके आ गए हैं। देखिए, मैं अपनी किताब का उदाहरण दूं, अगर आप आंखों से समस्या है, लगातार आप पढ़ नहीं सकते हैं, आप सुबह शाम ऑफिस जाते हुए आते हुए ऑडियो बुक पे पढ़ सुन सकते हैं उसको। अगर आप आपके पास किताब रखने की जगह नहीं है, आप बहुत ट्रैवलिंग वाली नौकरी करते हैं, आप किंडल पे पढ़ सकते हैं। और अगर मेरी तरह ओल्ड फैशन है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, फिर तो आप हार्ड हार्ड किताब खरीदेंगे और बिस्तर पे कभी लेट के, कभी डाइनिंग टेबल पे, कभी कहीं कभी कहीं बैठकर उस किताब को ख़त्म करेंगे। तो अगर हम पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ने का समय निकल जाएगा। और हम पढ़ते हुए सिर्फ अपना भला नहीं कर रहे होते हैं। याद रखिए कि जिस घर में किताबें पढ़ी, हम लोगों ने कैसे किताबें पढ़ने का शौक हमारा कैसे पैदा हुआ? पिताजी को, पापा को हमेशा किताब पढ़ते हुए देखा, प्रोफेसर थे, जब भी देखा तो कोई मोटी सी किताब पलट रहे हैं, चश्मा लगाए हुए हैं। तो चश्मे का ऐसा शौक था कि हम लोग बच्चे थे, छोटा छोटा छोटे छोटे थे, और पापा का चश्मा लगा के कोई मोटी सी किताब खोल के कहते थे हम पढ़ रहे हैं। तो हमारे लिए मॉडल था पढ़ना। अगर आप पढ़ेंगे तो आपका जो बच्चा होगा, आपकी जो बिटिया होगी, वो भी पढ़, उसको लगेगा कि पापा अगर ये काम कर रहे हैं, मम्मा अगर ये काम कर रही है, भैया ये काम कर रहा है, तो ये कोई अच्छा काम है। तो वो पढ़ने की तरफ अपने आप आकर्षित होगी। जब किताबें दिखेंगी तो किसी न किसी फुर्सत में कोई किताब निकालेगी, पलटेगी, और उसका मन एक न एक दिन किसी न किसी तरह की किताब में लगेगा। हम एक्सप्लोर भी तो करते हैं कि क्या किताब हम पढ़ना चाहते हैं, क्या नहीं पढ़ना चाहते हैं। किसी का मन फिक्शन में लगता है, किसी का मन पोएट्री में लगता है, किसी का मन हिस्ट्री में लगता है। लेकिन उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि घर में पढ़ने पढ़ाने का माहौल उपलब्ध हो।
कई जगहों पे तो उल, उल्टा होता है। मैं देखता हूँ कॉलेज गोइंग बच्चे अगर अपने अपनी अपने कोर्स से बाहर की किताब पढ़ रहे हैं तो उनके उनको डांट पड़ती है। आप कभी ऐसा मत कीजिएगा। अगर आपका बच्चा याद रखिए कि अगर वो कोई ढंग की चीज़ पढ़ रहा है तो वो कोर्स में भी उसकी मदद करेगी। ऐसा हो ही नहीं सकता है कि हम कोई अच्छी किताब पढ़ें और जीवन में वो हमारी मदद ना करें। और इसी के साथ देखिए, विश्व पुस्तक दिवस सारे लोगों ने लिखा, किसी ने यह नहीं बताया कि विश्व कॉपीराइट दिवस। हिंदी में अच्छी किताबें क्यों नहीं है? अक्सर शिकायत होती है हिंदी में अच्छी किताबें क्यों नहीं है। यह भी एक दुष्चक्र है, एक विशेष साइकिल है। सोचिए, एक लेखक किताब लिखता है, किताब बाजार में जाती है, ढेर सारे मित्रों को वो फ्री में गिफ्ट कर देता है, मित्र फ्री में लेके पढ़ लेते हैं, बाकी थोड़े से लोग खरीद लेते हैं। उस किताब से लेखक को कुछ हासिल नहीं होता है। जब लेखक को कुछ हासिल नहीं होता और प्रकाशक को भी बहुत कुछ नहीं हासिल होता है, तो जब लेखक को, अगर अभी मैं लेखक के तौर पे ही बात कर रहा हूं, अगर लेखक को कुछ हासिल नहीं होता है तो उसको अपनी आजीविका चलाने के लिए ही नहीं, छोटे मोटे शौक पूरे करने के लिए भी नौकरी करनी पड़ती है। इन शौकों में किताब भी शामिल है, किताबें खरीदने के लिए भी उसको नौकरी करनी पड़ती है। जब वो नौकरी करता है तो आठ घंटे दस घंटे उसके नौकरी में चले जाते हैं, बचे कितने? दो से तीन घंटे। दो से तीन घंटे जब बचेंगे तो वो ढंग से पढ़ नहीं पाता है, ढंग से कंसंट्रेट नहीं कर पाता है। और जब वो कंसंट्रेट नहीं कर पाएगा, पढ़ेगा नहीं, तो वो अच्छी किताब नहीं लिख पाएगा। जब अच्छी किताब लिखेगा नहीं तो फिर अच्छी किताब, ज़्यादा किताबें बिकेंगी नहीं, और ये दुष्चक्र लगातार चलता रहता है। कॉपीराइट का मसला हमारे यहाँ इतना हल्के में लिया जाता है कि अब मुझसे अक्सर लोग कहते हैं, अशोक जी आप अपनी किताब की पीडीएफ भेज देंगे। मेरे समझ में नहीं आता है कि एक लेखक से उसकी किताब की पीडीएफ मांगना उसका अपमान क्यों नहीं है। क्या हम लोग जो सारे लोग हैं वो यूँ ही लिख रहे हैं? आप अपने घर में छोटा से छोटा काम करवाते हैं, अगर एक बिजली का तार अगर टूट जाए उस तार को भी बनवाते हैं तो उसको कुछ पैसा देते हैं आप। ये बिजनेस का मामला नहीं है, ये मामला सीधा सा है कि अगर लेखक अपने लिखे से कुछ पैसे कमा पाएगा तभी वो गंभीरता से लिख पाएगा। आप लाख थ्योरी देते रहिए खून और पसीने की, लेकिन ये सच्चाई है आज के समय में कि अगर लेखक लिख कर अपना जीवन नहीं चला पाएगा तो लेखक जो दूसरा काम करेगा उसमें धीरे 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 डूबता जाएगा, वो काम उसको अपनी तरफ खींचता जाएगा और लिखना सेकेंडरी काम बनता जाएगा। मैं बहुत सारे अपने ऐसे लेखक मित्रों को जानता हूं जो एक समय में बेहद गंभीर लेखन कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, फिर परिवार में फंसे, फिर नौकरी में फंसे, और नौकरी ने उनको ऐसे घेर लिया कि अब उनके पास वक्त ही नहीं है कि वो उस तरह से गंभीर लेखन कर पाएँ। कभी एक कहानी लिख ली, थोड़ा बहुत फेसबुक पे लिख दिया, यहाँ लिख दिया, वहाँ लिख दिया। मूलतः जो एक लेखक का काम करना था, एक लेखक का जीवन जीना था, वो हम नहीं जी पाते हैं क्योंकि हमारी किताबें हमारे हमारे लिए दाल रोटी का इंतजाम नहीं कर पाती। और ये मामला सीधे कॉपीराइट से जुड़ा हुआ है। कॉपीराइट अगर ढंग से फॉलो होगा, हमारी किताबें सही माध्यम से बिकेंगी, प्रकाशक उनका सही हिसाब किताब रख के हमें रॉयल्टी देंगे, तो शायद कुछ लेखक, मैं ये तो नहीं कह रहा हूं कि हिंदी के सारे लेखक, लेकिन शायद कुछ लेखक ऐसे होंगे जिनका अगर दाल रोटी पूरी तरह से लेखन ना चले, लेखन से ना चले, तो कम से कम लिखने के लिए जो किताबें खरीदनी पड़ती हैं, जो एपरेटस खरीदने पड़ते हैं, लैपटॉप चाहिए लिखने के लिए, किताबें चाहिए, एक ढंग का मोबाइल चाहिए, ये सारी चीज़, इंटरनेट चाहिए, ये सारी चीज़ें जो, जो चाहिए होती हैं, इसका खर्चा भी अगर लेखक अपने लिखे से नहीं निकाल पाएगा तो ये समझ लीजिए कि आप कमिटमेंट वगैरह की बात कर लीजिए, लिखना उसके लिए एक लग्जरी रह जाएगी। और लिखना जब शौकिया होगा तो बहुत मुश्किल है कि पाठक के किसी काम की कोई रचना आ पाए। हो सकता है कि कोई इतना इतना प्रतिभाशाली लेखक हो, कुछ लोग हैं ऐसे जो शौकिया भी लिखते हैं तो बहुत अच्छा लिख देते हैं, लेकिन अगर लेखक पूरी पूरी रात पूरे पूरे दिन जूझ नहीं पाएगा, अगर लेखक अपनी मनपसंद किताब को बिना सोचे समझे खरीद नहीं पाएगा, और लेखक जो किताबें पढ़ते हैं वो उनको मुफ्त में नहीं मिलती हैं, वो सारी उनको खरीदनी पड़ती हैं। अगर वो किताबें वो नहीं खरीद पाएगा, अगर उन किताबों को पढ़ने के लिए समय नहीं निकाल पाएगा, अगर एक लाइन लिखकर तीन घंटे बैठ के सोचने का या अपनी किताब की या अपने चैप्टर की शुरुआत को कई कई रातों सोचने का उसके पास अवकाश नहीं होगा, तो कभी भी मास्टरपीस हिंदी में नहीं लिखे जाएंगे। जिन लोगों ने मास्टरपीस लिखे हैं आप उनको देखिए, वो सारे ऐसे लोग रहे हैं जिनको लिखने पढ़ने के लिए खूब समय भी मिला है और जिनको लेखन से, और या तो फिर कुछ लोग ऐसे रहे हैं जो यूनिवर्सिटी के लेक्चरशिप, लेक्चरर प्रोफेसर लोग रहे, इन लोगों के पास ये सुविधाएं, गीता जी नमस्कार, इन लोगों के पास ये निश्चित रूप से ये सुविधाएं रहीं एक समय में, एक समय में आज हैं कि नहीं मैं कहना मुश्किल है कि उनको लिखने के लिए पढ़ने के लिए पर्याप्त अवकाश मिला। इसलिए मैं एक बात कहूँगा, ये आपको लग सकता है कि एक लेखक की ओर से बोल रहा हूँ, लेकिन लेखक हूँ तो लेखक की ओर से ही बोल, बोलूँगा कि जैसे बाकी चीज़ें आप खरीद के पढ़ते हैं, खरीद के यूज़ करते हैं, किताबों को खरीदने के लिए भी थोड़ा सा बजट निकालिए। हम में से, हम लेखकों में से कोई भी इतना अमीर नहीं है कि दो हज़ार रुपये की किताब खरीदने पे चोट ना पहुंचे, लेकिन शौक है तो खरीदते हैं। हिंदी की किताबें वैसे भी बहुत सस्ती हैं, अगर आप इंटरनेशनल बुक्स देखेंगे तो उनकी तुलना में हिंदी की किताबें बेहद सस्ती हैं।
तो अगर आप उनको खरीदेंगे, अगर उनके खरीदे जाने को आप प्रमोट करेंगे अपने दोस्तों से और बाकियों से भी यही कहेंगे किताब खरीद के पढ़ो, और लेखक से आ, उसकी किताब की पीडीएफ मांगना या दुनिया भर की जो वेबसाइट्स फर्जी खुल गई हैं वहाँ जाकर उसकी पीडीएफ तलाश करना, उन किताबों के लिए तो सही है जो मार्केट में उपलब्ध नहीं है। ये काम तो मैं भी करता हूँ, सभी करते हैं। लेकिन जो बाजार में आसानी से उपलब्ध हैं उन किताबों की पायरेटेड कॉपी तलाश करना, उनकी पीडीएफ तलाश करना, ये पाठक का काम नहीं है, लेखक के साथ ये धोखा है। ये आप समझिए कि जैसे किसी मजदूर की आप रोटी मारते हैं, जैसे किसी मजदूर के को आप आठ घंटे की मजदूरी देके दस घंटे काम कराकर दो घंटे की उसकी रोटी मारते हैं, ऐसा करके आप बेसिकली लेखक की भी रोटी मार रहे हैं। तो हिंदी में अगर आपको वाकई विश्व स्तर का साहित्य चाहिए तो हिंदी के लेखक को इस लायक बनाइए कि वो अपनी दाल रोटी खुद निकाल सके। और यहीं पर प्रकाशकों से भी आ, मेरा निवेदन है कि रॉयल्टी के मामले को लेकर लेखकों के भुगतान को आ, मैं बहुत सारे ऐसे प्रकाश प्रकाशक मित्रों को जानता हूँ, प्रकाशकों को जानता हूँ जो कागज़ सबसे महंगा खरीदते हैं, जो कवर बड़ा खूबसूरत बनवाते हैं, सबको पैसा देते हैं, लेकिन लेखक की रॉयल्टी देने में जिनको बड़ी परेशानी होती है। तो ये दुतरफा अगर ये होगा, एक तरफ हमारा पाठक हमारी किताब खरीद के पढ़ेगा, दूसरी तरफ हमारे प्रकाशक जो हैं हमारी रॉयल्टी समय से और सही तरीके से कैलकुलेट करके देंगे, तो यकीन जानिए ये सबके लिए लाभप्रद होगा। प्रकाशक के लिए लाभप्रद होगा कि उसको शानदार किताबें मिलेंगी, मेहनत करके प्रोजेक्ट बना के लिखी हुई किताबें मिलेंगी और वो खूब बिकेंगी। पाठक के लिए फायदा होगा कि उसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर का साहित्य जो है उसको ग्रेड वन स्तर का लिटरेचर, फिक्शन और नॉन फिक्शन हिंदी में ही उपलब्ध हो जाएगा। हम लोगों का सबसे बड़ा कष्ट क्या है कि हमें जो, मैं जिस विषय पर रिसर्च करता हूँ, अभी गांधी पे कर रहा हूँ, उसके पहले मैंने कश्मीर पे रिसर्च किया, हमें सारी किताबें अंग्रेजी में खरीदनी पड़ती हैं, हिंदी में है ही नहीं, काम ही नहीं हुआ है। और 20 साल बाद भी यही स्थिति रह जाएगी। इसको कोई घमंड ना जानिएगा, लेकिन ये बात आप जान लीजिए कि दो किताबें पसीना जला के लिखने के बाद, तीन किताबें लिखने के बाद अगर वो रिस्पांस नहीं मिलता है जो लेखक ने सोचा था, तो लेखक का मन भी टूटता है। हिंदी का लेखक तो अपनी पहली ही किताब कमिटमेंट से लिखता है, क्योंकि उसको मालूम होता है कि इससे आर्थिक रूप से और बाकी कुछ नहीं मिलना है। हिंदी के जो सबसे बड़े पुरस्कार हैं उनसे आपका तीन महीने का घर का खर्चा चलना मुश्किल हो जाएगा। युवाओं के लिए जो है, युवाओं के लिए जो है उससे तो महीने भर का घर का खर्चा, खर्चा चलना मुश्किल हो जाएगा। पाँच हज़ार और दो हज़ार के पुरस्कार मिलते हैं। तो वो जानता है कि इससे कुछ नहीं मिलना है, लेकिन फिर भी वो लिखता है, उसको लगता है कि शायद भविष्य में आ, एक लेखक के तौर पे मुझे पहचाना जाए। पैसे के बारे में वो फिर भी नहीं सोचता है। लेकिन एक समय के बाद जब एक उम्र होती है, जिम्मेदारियां आती हैं, तो ये बात मैं दोहरा रहा हूं कि जब लेखन से उसको पैसे नहीं मिलते हैं, लेखन से उसकी दाल रोटी नहीं चलती है, तो जीवन चलाने के लिए उसको वो काम करने पड़ते हैं जो उसको पसंद नहीं है, उसको नौकरी करनी पड़ती है, उसको व्यापार करने पड़ते हैं। और उसमें फिर लेखन धीरे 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 सेकंड थर्ड प्रायोरिटी होता चला जाता है और उस सेकंड थर्ड प्रायोरिटी से लिखा हुआ जो साहित्य होता है वो आपके सामने आता है। बताइए ये उन लेखकों से कैसे तुलना करेगा जो एक किताब लिखकर दो साल तक दुनिया घूमते हैं, अनुभव जुटाते हैं और आराम से लिखने के अलावा जो कोई काम नहीं करते हैं, जिनके पास लिखने के लिए अलग से ऑफिस है, जो अपने कमरों में घूमते हुए बोलते हैं और दो तीन टाइप टाइपराइटर पर दो तीन लोग बैठे हुए उन्हें टाइप करते हैं। वैसा साहित्य आप हिंदी के लेखक से कैसे उम्मीद कर सकते हैं जो सुबह साढ़े आठ बजे अपना टिफ़िन लेके दफ्तर जाता है, साढ़े सात बजे लौट कर आता है, घर के काम करता है और उसके बाद जिसको ग्यारह से बारह बजे तक सो जाना होता है ताकि अगले दिन सुबह सात बजे उठकर फिर वो ऑफिस जा सके। तो हिंदी को महान साहित्य के लिए, हिंदी को ग्रेड वन साहित्य के लिए चाहिए ऐसे लेखक जो फुल टाइम लेखक हों, जो लेखक का जीवन जी सकें। और मजेदार बात क्या है कि लेखक के निजी जीवन में सबको इंटरेस्ट है, सबको ये जानना है कि लेखक की पत्नी कौन है, लेखक की प्रेमिका कौन है, लेखक का बेटा क्या करता है, लेखक की जाति क्या है, लेखक का पिता कौन था, लेखक के घर में कितने बेडरूम हैं, लेखक की कार बड़ी है या छोटी है, लेखक पाँच हज़ार का चश्मा लगाता है या पाँच सौ का चश्मा लगाता है, इसमें सबकी रुचि होती है। लेकिन लेखक किन परिस्थितियों में लिख रहा है और उस लिखे से लेखक को क्या मिलता है, इसमें हिंदी के पाठक की कोई रुचि नहीं। उसे लगता है कि लिखना एक मुफ्त का काम है और किताबें मुफ्त में मिलनी चाहिए। इस मुफ्तखोरी ने हिंदी की दुनिया को नष्ट करके रख दिया है। एक लेखक पैसे दे के किताब छपवाता है, सौ कापियां उसको मिलती हैं, उनमें से नब्बे कापियां बांट देता है और लेखक होने का भरम पालता है। इस तरह से क्या रचा जाएगा और क्यों रचा जाएगा? एक या दो किताबें इस तरह से छप जाएंगी, उसके बाद किसका मन करेगा किताब लिखने का? और कौन सा प्रकाशक होगा जो ऐसी किताबें छापना चाहेगा जिसकी सौ कापियां ही बिकनी हो? क्या मिलेगा प्रकाशक को? अगर प्रकाशक एक किताब से पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये कमाएगा तो उसको क्या मिलेगा? वो क्यों अपनी किताबों को, हर हर प्रकाशक, जब मैं मीरा जी से पहली बार मिला और कश्मीर नामा फाइनल हुई तो मीरा जी ने एक बात मुझसे कही थी जो मुझे हमेशा याद रहती है। मीरा जी ने कहा कि अशोक, हम ऐसी किताबें नहीं छापना चाहते हैं जो आज छपें, कल हिट हों और परसों बंद हो जाएं। हम ऐसी किताबें छापना चाहते हैं जो 20 साल, 25 साल, 50 साल, 80 साल लगातार बाजार में बनी रहें, हमारे रैक में बनी रहें। और वो ये कह सकती हैं क्योंकि ये Rajpal के पास रांगेय राघव की किताबें हैं, एक से एक ऐसी किताबें हैं जो पिछले 80 साल से 70 साल से छप रही हैं और लगातार बिक रही हैं। तो प्रकाशक भी चाहता है कि उसके पास ऐसी किताबें हों जिसको लेके वो बाजार में जाए और गर्व से कहे कि इसे पढ़िए। ऐसी किताबें हों जो वो एक पाठक के हाथ में दे और कहे देखिए पचास साल पहले हमने छापा था।
तो प्रकाशक खुशी से छाप सके, लेखक पूरे कमिटमेंट और ताकत के साथ लिख सके, इसके लिए दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। एक तरफ तो समाज के अंदर किताबों को लेकर उत्साह, ज्ञान को हासिल करने की एक ललक और तड़प, एक रैशनल दृष्टिकोण विकसित करने की इच्छा निज़ाम यानी व्यवस्था के अंदर, और तीसरा पाठकों के अंदर किताबें खरीद के पढ़ने का, किताबें शौक से संभाल के रखने का और अपने घरों में किताब का एक कोना विकसित करने का शौक। हिंदी के लेखक और पाठक के बीच में बहुत बराबरी का संबंध है। फेसबुक पे आप देखेंगे लेखक पाठक हंसी मजाक और सारा कुछ करते रहते हैं, लेकिन याद रखिए कि लेखक अगर एक अच्छी किताब लिखता है तो वो अपना पसीना जलाता है, अपना खून जलाता है, बहुत सारे ऐसे अपनों के हिस्से का वक्त काट के उसमें देता है जो कई बार ज़िंदगी में बहुत भारी पड़ जाता है, और उन किताबों को लिखने के लिए जो उसने अध्ययन किया है उसके लिए वो ढेर सारा नुकसान भी सहता है, पैसों का नुकसान भी सहता है, पैसे भी खरीद, पैसे खर्च करके खरीदता है। ऐसे में अगर आप वाकई लेखक को प्यार करते हैं तो मेरी नहीं, ज़रूरी नहीं है कि आप मेरी किताब पढ़ें। मैं ये बार बार कहता हूँ कि मेरी किताब तभी ख़रीदें जब आपको लगे कि वो आपके काम की है। लेकिन जिस भी लेखक की, चाहे वो कविता संकलन हो, चाहे कहानी संकलन हो, चाहे उपन्यास हो, जब आप उसको पढ़ें तो खरीद के पढ़ने की कोशिश करें। पेपर बैग में आजकल सारे प्रकाशक पेपर बैग में सस्ती किताबें छापते हैं, आप उन्हें खरीद के पढ़ने की कोशिश करें। अब अगर कोई सवाल हो तो आप पूछ लें, मैं उसका जवाब दे दूं। मुझे जितनी बात करनी थी उतनी बात मैं कर चुका हूं। मैं देख लेता हूं अगर कोई सवाल यहां पे दिख रहा हो मुझे तो। आप सभी लोगों को नमस्कार, बहुत सारे लोगों ने नमस्कार किया है, जो दिख गया उसको जवाब दिया। हाँ, धीरेन धीरेन भाई साहब कह रहे हैं, धीरेन भाई साहब बहुत वरिष्ठ, धीरेन भाई साहब अभी मैं आपका ही कहानी संकलन पढ़ रहा था इस लाइव से ठीक पहले। बिल्कुल सही वो आप कह रहे हैं कि लेखक आठ घंटे नौकरी करता है, आठ घंटे सो, सोना सोने को चाहिए, उसके बाद बचता कितना है उसके पास पास वक्त कि वो ढंग का लेखन कर सके। तो बहुत ज़रूरी होता है कि आप, गीताश्री कह रही हैं और बिल्कुल सही कह रही हैं कि आजकल जो एक टिकट का दाम है, मॉल में जो फिल्में चलती हैं उनमें जो एक टिकट का दाम है, उस टिकट से भी किताब का दाम बहुत सस्ता है। शूज़ की तो गीताश्री बात ही मत कीजिए, तीन हज़ार चार हज़ार रुपये के अब तो शूज़ मिलने लगे हैं, उतने में तो छोटी मोटी लाइब्रेरी हिंदी की बन जाएगी। सवाल नहीं आए हैं, कोई सवाल हो तो आप फटाफट पूछ लीजिए, काफ़ी टाइम हो चुका है, मैं ख़त्म करूं इसको। कोई भी सवाल नहीं है, आश्चर्यजनक है ये।
बहुत सारे लोगों ने अपनी लाइब्रेरीज के बंद होने की बात की है। हाँ, किताबों के पढ़ने में कम होने में प्रकाशन समूहों का कोई हाथ नहीं, ये एक बिजनेस मात्र बनाकर नहीं रख दिया इन समूहों ने, मोबिन ज़ोहरादीन साहब कह रहे हैं। देखिए, एक बात हमें समझनी चाहिए, हम सब थियरी एक ज़माने में बहुत बात करते हैं, अब भी करते हैं। मूलतः किताबों का प्रकाशन तो है बिजनेस। मैं ऐसे बहुत सारे प्रकाशकों को जानता हूं जिन्होंने बहुत उत्साह में काम करना शुरू किया, अच्छी किताबें छापी, सस्ती किताबें छापी, लेकिन चूंकि उन्होंने बिजनेस वाले पक्ष पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, ये नहीं सोचा कि ये डिस्ट्रीब्यूट कैसे होंगी, ये नहीं सोचा कि ये पाठकों के हाथ में कैसे पहुंचेंगी, या उनमें से कुछ ने ये सोचा कि चलो कुछ लाइब्रेरीज के भरोसे काम चल जाएगा, वो कोई प्रकाशन बहुत लंबे चल नहीं पाए। कोई भी प्रकाशक, चाहे वो अंग्रेजी का हो, चाहे हिंदी का हो, चाहे कोई कुछ कुछ भी अपने आप को वो कहता हो, लेकिन प्रकाशन अंततः एक बिजनेस है। अगर प्रकाशन से किताबों का खर्च नहीं निकलेगा, अगर प्रकाशन से एक सम्मानजनक जीवन प्रकाशक नहीं जी पाएगा, तो वो किताब नहीं छापेगा। किताबों के पढ़ने के कम होने में प्रकाशन, उन प्रकाशन समूहों का हाथ मैं ज़रूर मानता हूं जिन्होंने किताबों को छापते समय किताबों की क्वालिटी पर ध्यान नहीं दिया। पैसों के बदले या किसी किन्हीं भी शर्तों पे, किन्हीं भी वजहों से उन्होंने ऐसी किताबें छापी जिनको कतई नहीं छपना चाहिए था, जो पेड़ों की हत्या की दोषी हैं। ऐसी किताबें जो ना लाइब्रेरी के काम की हैं ना पाठक के काम की हैं। लोग क्या करते हैं, तीन साल तक अलग अलग अखबारों में, अलग अलग इंटरनेट के वेबसाइट्स पे, पत्रिकाओं में दुनिया भर के लेख लिखते हैं। एक लेख कश्मीर पे लिख दिया, एक लेख जापान पे लिख दिया, एक लेख स्कूलिंग पे लिख दिया, एक लेख महिलाओं पर लिख दिया, इस तरह के 25 लेख लिख लिए। उन 25 लेखों को एक साथ इकट्ठा किया, कोई खूबसूरत सा एक टाइटल दिया भड़काऊ सा, और बोले साहब ये किताब है। मैं कहता हूं इस तरह की किताबों को छापने वाले प्रकाशक जो हैं वो पेड़ों के अपराधी हैं। उन्होंने बेकार में पेड़ों की हत्या की है, उन्होंने वो कागज़ बर्बाद किया है। वो किताबें जब आकर रैक पर लगती हैं बिकने के लिए, तो वो किताबें दरअसल दरअसल लेखकों का मजाक, पाठकों का मजाक उड़ाती हैं। या फिर कविता कहानी के नाम पर कुछ भी, कोई भी आया, उसने फेसबुक पे 20 दिन 25 दिन लगातार एक हैशटैग से कुछ भी लिखा, फिर उसकी किताब बनाई और दे दिया कि साहब ये किताब है, जिसका ना कोई उद्देश्य है, ना कोई शुरुआत है, ना कोई अंत है। लिखने के लिए लिखी हुई या प्रतिष्ठा पाने के लिए, मैं भी लेखक हूँ, आजकल लेखक बन जाना भी एक शौक हुआ है कि मैं भी लेखक हूँ, आज मैंने सुबह एक स्टेटस भी लिखा था, तो साहिब किताब बनने के शौक में इस तरह का कुछ भी कूड़ा तैयार कर दिया गया। इस तरह का कूड़ा जो प्रकाशक छापते हैं, चाहे उसके पीछे कोई भी लालच हो, उनके उनको मैं ज़रूर मानता हूँ कि वो किताबों के पढ़ने के कम होने में उनकी भी अपनी एक भूमिका है। आ, मुझे लगता है कि अब कोई सवाल है नहीं।
चलिए तो इसी नोट पर, हाँ, आज ये आखिरी सवाल ले लूँ मैं रचना जी का। आजकल बच्चे हिंदी और हिंदी की किताबों से बचते हैं, उन्हें हिंदी की तरफ कैसे लाया जाए? ये यक्ष प्रश्न है, ये बहुत मुश्किल सवाल है, ये इतना मुश्किल सवाल है। देखिए, हम लोग हिंदी में क्यों पढ़ते थे? क्योंकि आठवीं तक, बारहवीं तक हम सबने हिंदी मीडियम में पढ़ाई की। तो हिंदी मीडियम में जब पढ़ाई की तो हिंदी में किताबें पढ़ लेते थे। अब बच्चा नर्सरी से ही अंग्रेजी मीडियम में पढ़ता है। ज्ञान का जो उसका पूरा प्रोसेस है, चिंतन की जो उसकी पूरी प्रक्रिया है, वो अंग्रेजी अंग्रेजी में चलती है। तो उसे हिंदी की किताब कैसे पढ़ाया जाए, बहुत मुश्किल काम है। इसलिए ज़रूर, इसके लिए ज़रूरी ये है कि शुरू से आ, उसको हिंदी की कुछ कुछ किताबें दी जाएं, पतली किताबें। एनबीटी बहुत सुंदर किताबें छापती है और कुछ जगहों से छपती हैं, वो किताबें उनको दी जाएं। जब पढ़ने की आदत हिंदी में उनकी शुरू से पड़ेगी तभी बाद में पढ़ पाएंगे। प्रशांत साहब पूछ रहे हैं किताबें कैसी पढ़ी जाएँ, जो पसंद आए, जिसमें आपकी रुचि हो। इतिहास में रुचि हो तो इतिहास पढ़िए, दर्शन में रुचि हो तो दर्शन पढ़िए, साहित्य में रुचि हो तो थोड़ा बहुत साहित्य ज़रूर पढ़िए, भले ज्ञान की कितनी भी किताबें पढ़िए, लेकिन मेरी ये एक सूचना है कि मेरी मेरा ये सोचना है कि थोड़ा बहुत साहित्य ज़रूर पढ़ना चाहिए, थोड़ा बहुत कविताएं, थोड़ा बहुत कहानियाँ, उपन्यास, अपने हिंदी में भी और दुनिया भर में जो लिखा गया है उसको ज़रूर पढ़ना चाहिए। मनीष जी, आ, हिंदी का विद्यार्थी हूँ, लेकिन मेरी रुचि ह्यूमैनिटीज से जुड़े अन्य विषयों को पढ़ने में रही है, लेकिन पढ़ नहीं पा रहा हूँ। अब नहीं पढ़ पा रहे हैं तो वो तो आपको ही तय करना पड़ेगा कि आप कैसे पढ़ेंगे। आ, सूचना के लिए बस बताऊं कि मैं अर्थशास्त्र का विद्यार्थी था, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने हिंदी, इतिहास, दर्शन सब कुछ अपने ज़माने में शौक से पढ़ा। पढ़ने का समय तो निकल जाता है, समय वाला बहाना मैं नहीं मानता। शुक्रिया वंदना। आ, कोई और सवाल नहीं दिख रहा है मुझे। मैं अपनी बात आखिरी एक लाइन दो लाइनें और कह के मैं ये बात ख़त्म करूँगा। एक तो वो सूचना दोहरा दूं, सारे लोग जो यहाँ पे इस समय सुन रहे हैं कि Rajpal & Sons ने आज ही लॉन्च किया है अपना पेज इंस्टाग्राम पे, तो आप सब में आप सब में से जो लोग भी इंस्टाग्राम यूज़ करते हों राजपाल के पेज से वहाँ पर जुड़ जाएं। और दूसरी बात जो पहले कह चुका हूँ उसको मैं, हिंदी को आज भारतीय लोग इंग्लिश से ज़्यादा महत्व क्यों दे रहे हैं? क्योंकि हमारी व्यवस्थाएं अंग्रेज़ी को ज़्यादा महत्व देती हैं। माना जाता है कि अंग्रेज़ी में आ, दुनिया अंग्रेज़ी में आप पढ़ेंगे तो आपको नौकरी अच्छी मिल जाएगी, इसलिए अंग्रेज़ी के माध्यम में आप पढ़ते हैं और धीरे धीरे फिर, और है भी अंग्रेज़ी का जो मैंने पूरा विषय सर्कल आपको बताया, अंग्रेज़ी का मार्केट अच्छा है, अंग्रेज़ी में फुल टाइम राइटर्स हैं जो मेहनत करते हैं, रिसर्च करके लिखते हैं, तो वो काम की भी किताबें होती हैं। प्रवीण कुमार पूछ रहे हैं, प्रवीण भाई, प्रवीण भाई रंगबाज छबीला हमारे मित्र और शानदार कहानीकार प्रवीण भाई पूछ रहे हैं कि पढ़ने से आदमी संवेदनशील होता है क्या? शातिर भी हो सकता है। ये कोई बात नहीं है कि पढ़ने से आदमी संवेदनशील ही हो, पढ़ने से आदमी शातिर भी हो सकता है। लेकिन अगर ढंग से आदमी पढ़ता है, सही उद्देश्य के लिए पढ़ता है, तो निश्चित तौर पर उसको अधिक संवेदनशील होना चाहिए। अगर कुपढ़ नहीं है तो वो संवेदनशील होगा।
शुक्रिया आज़ाद जी, अच्छी बात है आप हिंदी से कर रहे हैं। आ, दूसरा, हिंदी की जगह इंग्लिश ले रही है, उसे कैसे रोका जाए? एक ही विषय पर पढ़ते हुए ऊब हो जाए तो क्या करें? ये सवाल बहुत शानदार है और ये होता है, हमेशा ही होता है। मैं बताऊं, मैं दुनिया का कोई भी काम कर रहा हूं, चाहे मैं इतिहास पर लिख रहा हूं, चाहे कुछ भी कर रहा हूं, एक ढंग का उपन्यास हमेशा मेरे टेबल पर होता है। मैं अगर आप मेरा टेबल देख पा रहे होंगे, पीछे टेबल पे ये किताबें वो हैं जो अभी पढ़ने के लिए मैंने निकाली हुई हैं, तो आपको इसमें सब दिखाई देगा, कहानी भी दिखाई देगी, उपन्यास भी आपको दिखाई देगा, मार्क्स एंगल्स की किताबें भी हैं, दर्शन भी हैं। तो जब जो मन करे बीच बीच में ब्रेक लिया जा सकता है। आजकल नए लेखकों को भाषा की दृष्टि से आप कैसा मानते हैं? मयंक, कभी भी मयंक जी ऐसा नहीं होता है कि सारे लेखक एक जैसे होते हैं। कुछ युवा लेखक हैं जिनके पास बड़ी सुंदर भाषा है। आज ही मैंने लिखते हुए सोमप्रभ का नाम लिया था, कितनी खूबसूरत भाषा है उसके पास, मतलब इतनी मैच्योर, इतनी सधी हुई भाषा कि लगता है वाह यार क्या शानदार भाषा इस आदमी के पास है। कुछ लोगों के पास बेहद ख़राब भाषा होती है, कुछ लोग मतलब फेसबुक पे स्टेटस लिखते हैं तो सही हिंदी नहीं लिख पाते हैं, तो किताबें कैसे लिखते होंगे, उनकी किताबें मैं पढ़ूंगा भी नहीं क्योंकि उनकी किताबें मुझे लगता है कैसे लिखते होंगे। प्रवीण छबीला भी यहाँ पर थे, कहने को युवा युवा लेखक ये भी हैं, आप इनकी भाषा देखिए, क्या क्या ताजगी है भाषा में, क्या एकदम बिंब लेके आते हैं, खूबसूरत अपने बिल्कुल देशज और जमा देते हैं, बड़ी बात कह देते हैं। तो ये कहना कि युवाओं की भाषा, बहुत सारे वरिष्ठ ऐसे हैं जिनकी भाषा बहुत ख़राब है, आप उसके लिए क्या कर लेंगे? तो युवाओं और वरिष्ठों में मत बांटिए। अच्छे लेखकों की भाषा अच्छी है, बुरे लेखकों की भाषा बुरी है, चाहे वो महिलाएं हों, चाहे पुरुष हों, चाहे युवा हों, चाहे वृद्ध हों, सब में अच्छे और बुरे लेखक होते हैं। और युवाओं के साथ एक खूबसूरती ये होती है कि उनमें संभावना होती है, इसलिए युवाओं की भाषा अगर थोड़ी सी कमज़ोर है तो उसको छूट दी जानी चाहिए कि संभव है कि भविष्य में अपनी भाषा और बेहतर कर लें। रमेश शर्मा जी, किताबें इतनी महंगी मूल्य पर क्यों रखी जाती हैं? मैं नहीं समझ पाया कौन सी किताब आपको दस हज़ार पंद्रह, हिंदी की कौन सी किताब आपको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार में मिलती है? छोड़िए, हिंदी की पिछले दस साल में कौन सी ऐसी किताब लिखी गई जिसका मूल्य एक हज़ार रुपये रहा हो? अरे हिंदी में जो सबसे महंगी किताबें आती हैं वो चार सौ और पाँच सौ रुपये की आती हैं। अगर आपको चार सौ और पाँच सौ रुपये भी महंगा लगता है तो आपको किताबें नहीं पढ़नी चाहिए, आप बिल्कुल छोड़ दीजिए। किसी किसी डॉक्टर ने नहीं कहा है कि आइए और किताब पढ़िए। सर थोड़ा सा अपने शहर के वर्तमान और भविष्य पर चर्चा करें। देखिए मैं यहाँ पे ख़त्म करूँगा। मेरा शहर कौन सा है मुझे नहीं पता है। मैं पैदा हुआ था एक गांव में, फिर मैं देवरिया में आया जहां मेरी बारहवीं तक की पढ़ाई हुई तो वो भी मेरा शहर था। फिर गोरखपुर में मैंने बीए और एमए किया तो वो मेरा शहर रहा। फिर मैं ग्वालियर आ गया, दस साल वहाँ नौकरी किया, उसके पहले गुजरात रहा तो वे मेरे शहर रहे। और आज मैं दिल्ली में हूँ तो दिल्ली मेरा शहर है। तो इन सब के इन सब के अपने भविष्य हैं, अपने वर्तमान हैं, और मुझे नहीं लगता कि आज जो विषय है उसमें इस पर किसी बातचीत करने की कोशिश ज़रूरत है। एक सवाल, व्यावसायिक साहित्यिक पत्रिका की कमी है।
हाँ, ये सच्चाई है कि प्रिंटेड पत्रिकाओं का पूरा एक फैशन गया है, चलन गया है। प्रिंटेड पत्रिकाएं आज गिनती की हैं, पहल आप कह सकते हैं, तद्भव है, और दो तीन पत्रिकाएं और हैं जिनको पढ़ने का मन होता है। उसका एक कारण तो ये हो सकता है कि आ, इंटरनेट पे बहुत सारी सामग्री पहले से ही मिल जा रही है, तो उसके लिए इंटरेस्ट लोगों का ख़त्म हुआ है, तो ये समस्या हुआ है। ये गीताश्री बिल्कुल सही कह रही हैं, हिंदी किताबें कितनी भी मोटी हों सस्ती ही होती हैं। आप सोचिए, मेरी किताब साढ़े चार सौ रुपये में अमेजन पे मिल रही थी, जो चार सौ पैंसठ पेज की है, तो एक रुपये पेज भी अगर आपको सस्ता लगे तो आ, ये आखिरी मेरे लिए सवाल आ गया कि सर इतिहास से इतर आपकी किसी किताब की कोई उम्मीद है क्या? ये आखिरी सवाल है, इसके बाद मैं कोई सवाल नहीं लूँगा। मैं नहीं जानता, जब मैं कविताएं लिख रहा था तो मुझे नहीं मालूम था कि मैं कभी इतिहास भी लिखूंगा। पढ़ने में रुचि थी, पढ़ता था। गद्य के गद्य के नाम पर मैं आर्थिक विषयों पर लिखा करता था, लेकिन आर्थिक विषय छूट गए, इतिहास आ गया। मैं आपसे वादा करता हूं, मुझे बहुत तो नहीं पता है, लेकिन इतिहास से इतर कुछ किताबें ज़रूर आएंगी। जैसे एक मेरा वादा है कि एक उपन्यास मुझे लिखना है, एक उपन्यास मुझे लिखना है और पक्का लिखना है। मेरा सपना है कि मैं एक उपन्यास लिखूं। मैं आपको ईमानदारी से बताऊं कि अगर मेरी या प्रिय विधा सबसे ज़्यादा मैं क्या पढ़ता हूं तो मैं उपन्यास पढ़ता हूं, तो उपन्यास ज़रूर आएगा। कविताएं भी हैं मेरे पास, पिछले तीन चार पाँच सालों में जो कविताएं लिखी हुई हैं, पचास से अधिक कविताएं हैं, मैं उनको भी संकलित करने के मूड में हूँ, वो भी आएंगी, कविता संकलन भी आएगा। और और मैं नहीं जानता क्या आएगा, इतिहास पर अभी कुछ और किताबें आएंगी, लेकिन एक कविता संकलन, एक उपन्यास तो पक्का है, इतना तो आएगा। बाकी मैं अपने बारे में नहीं जानता किधर मेरा पागलपन मुझे ले जाएगा और मैं क्या लिखूंगा। कई चांद थे सरे आसमां, बिल्कुल 700 पेज की किताब, ये मात्र तीन सौ निन्यानवे की किताब गीताश्री बता रही हैं। इससे सस्ती किताब क्या हो सकती है? मैं ऐसे ही कोई भी किताब उठा लूँ यहाँ से, अगर मुक्तिबोध की पूरी रचनावली हज़ार बारह सौ रुपये में आपको मिल जाती है छः सेट की। हिंदी में जितनी सस्ती किताबें हैं, मुझे नहीं लगता कि दुनिया में उतनी सस्ती किताबें किसी भाषा में हैं। इसलिए हिंदी के पाठकों को ये सोचना छोड़ मतलब ये शिकायत करना छोड़ देना चाहिए कि हिंदी की किताबें महंगी हैं। वो जितने सामान अपने घर के खरीदते हैं, उनकी कीमतों में जो बदलाव आया है, उससे तुलना किताबों की कीमतों में बदलाव में वो कर लें, उनको समझ में आ जाएगा किताबें महंगी नहीं, बेहद सस्ती हैं। दिक्कत क्या है कि आप किताबों को वो महत्व देते ही नहीं है। मैं एक बात आपसे बताता हूं, ये कुर्ता है, ये मान लीजिए साल भर पहले मैंने खरीदा, साल भर और चलेगा, इस कुर्ते की कीमत 2000 के आसपास की होगी। और ये जो किताबें रखी हुई हैं, इनमें से कुछ किताबें ऐसी हैं जो जब मैं कॉलेज में था, यानी 95, 96 में, तब मैंने ख़रीदी थी, आज भी मेरे साथ हैं और मैं चाहता हूं और पूरी मुझे उम्मीद है कि मेरे मरने के बाद ये किसी और के भी काम आएंगी।
तो एक किताब की ज़िंदगी जो है वो 25-50 नहीं, 100, 200, 300 साल चल सकती है किताब की ज़िंदगी। आप पूरा लाइब्रेरीज में जाइए, दो दो सौ, ढाई ढाई सौ साल पुरानी किताबें मिलेंगी। उसकी 400 की कीमत आपको महँगी लगती है और दो साल में, तीन साल में ख़राब हो जाने वाले चश्मे की, कुर्ते की, जीन्स की तीन हज़ार और चार हज़ार की अगर कीमतें आपको सस्ती लगती हैं, महँगी लगती हैं, सस्ती लगती हैं, तो वो आपकी समस्या है मित्र, वो किताब की समस्या नहीं है। हाँ, ये बात है कि हिंदी के लेखक अनुदित अनुदित होकर अभी ग्लोबल नहीं हो पा रहे हैं, वो उसी विशेष सर्किल में है। जब उस स्तर की किताबें लिखी जाएँगी जो वैश्विक स्तर की होंगी तो वो अंग्रेजी में अनुवाद भी होंगे और पूरी दुनिया में जाएँगी। ज़रूरी है कि पहले हिंदी में पढ़ा जाए। जब हिंदी में किताब बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार अपने छपने के साल दो साल के अंदर बिकनी शुरू हो जाएगी, तब आप ये मान के चलिए कि वो किताब जो है वो अंग्रेजी और दीगर भाषाओं में जाएगी। शुक्रिया, मैंने अपनी तरीके से बात की। आप सबको एक बार और विश्व पुस्तक दिवस और कॉपीराइट दिवस की खूब सारी शुभकामनाएँ। पढ़िए, लिखिए, अपने बजट का एक हिस्सा किताबों के ख़रीदने के लिए निकालिए, अपने बच्चों को किताबें पढ़ना सिखाइए। न सही हिंदी अंग्रेज़ी की ही किताबें पढ़ें, लेकिन कम से कम पढ़ने की आदत डालिए और किताबों के महँगे होने की शिकायत छोड़ दीजिए। जैसे आप शर्ट की दुकान पर जाकर तीन हज़ार की या चार हज़ार की शर्ट देखकर ये अंदाज़ा लगाते हैं कि इसकी क्वालिटी बेहतर होगी, ऐसे ही हिंदी में भी अगर चार सौ पाँच सौ रुपये की किताब है तो बजाय पहले ये सोचने के कि महँगी है, ये भी साथ में सोचिए कि एक लेखक ने कितनी मेहनत की होगी तो 500 और 600 पेज की एक विषय पर किताब तैयार की होगी। जब उस मेहनत की आप चिंता करेंगे, वो तीन साल चार साल जो वो लगता है या लगती हैं, रिसर्च करती हैं, घूमती हैं, रातें ख़राब करती हैं, इन सब चीज़ों की जब मेहनत के बारे में आप सोचेंगे और साथ में कागज़ की कीमत, छपाई की कीमत, डाक की कीमत, तब आप शायद किताबों की कीमत का अंदाज़ा लगा पाएंगे और अपने प्रकाशकों और लेखकों के प्रति कृतज्ञ होंगे कि इतनी मेहनत और इतनी खूबसूरत प्रोडक्शंस जो हैं वो आपको इतनी सस्ती कीमत पर उपलब्ध करा रहे हैं। बहुत शुक्रिया।